नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका टैरेस गार्डन चैनल पर तो दोस्तो आज है सितंबर की तेश तारिक और साम के 6 बज रहे हैं गर्मिया हमारे यहां पिछले 3-4 दिनों से काफी जादा तेज पड़ रही हैं और बीच में तो बिल्कुल ऐसा मौसम हो गया था कि AC कूलर सब बंद हो गए थे लेकिन दुवारा से 2-3 दिनों से AC कूलर हमारे यहां दुवारा चालू हो गए हैं तो दोस्तो आज हम अपने किचन गार्डन का अपडेट देंगे और आपको दिखाएंगे कि इस वक्त हमारे किचन गार्डन में क्या कुछ चल रहा है तो दोस्तो इस वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल बटन को जरूर दबाएं ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालू तो सबसे पहले आप देख सकें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेय और कमेंट जरूर करें तो दोस्तो अब चलते हैं अपने किचन गार्डन की तरफ और आपको दिखाते हैं कि इस वक्त किचन गार्डन में क्या कुछ चल रहा है तो दोस्तो सबसे पहले ये हमें हमारे करेला की वाइन लग रही है और इसमें से हमने काफी सारे करेले हारवे कर लिए हैं और अब इस वक्त इसमें पानी की कमी है क्योंकि जैसे कि आपको बताया है हमारे यहां पिछले तीन से चार दिनों से काफी तेज धूप पड़ रही है और ऐसे ही यह हमारी तोरी की वाइन भी हो रही है इसमें भी पानी की कमी हो रही है तो दोस्तों तोरी की वा कि वाइन जिससे की हमने धेरो लोकी हारवेस्ट भी कर रही ली हैं और यह छोटी छोटी आपको देखाएं कितनी सारी आ रही हैं और यहा हमारी तोड़ने लाइक है और हम यहां से कई बार लोकी तोड़कें भी लेके जा चुके और अभी तक भी हमारे ककड़ी की वाइन चल रही है और इनमें ये ककड़ी भी आ रही है ये ककड़ी लग रही है और आप तो ना कहीं भी मार्किट में सबजी मंडी में भी आपको ककड़ी कहीं भी दिखाई नहीं देगी और दोस्तों ये है हमारी ये भी घ्या की बेल है मतल ये लग रहा है और करेले न काफी छुप छुप के लगते हैं जो दिखाई भी नहीं देते हैं और दो दिन पहले हम यहां से करेले भी तोड़ के लेके जा चुके हैं और ये करेले भी हम दो तिन दिन के बाद तोड़ ले जाएंगे क्या होता है कि एक बार में इतने करेले न हैं और यह हामारी यह दूसरी जग है और यह भिंडिकी तो बीज बीज खराब था में था तो क्या तो फोड़े ही भेर हैं और यह भेर से च्लास को दीम किशें पलें लोगे हूँ और जोड़े लगे हुए हैं गर्मियों से ही काफी सारे टिंडे इन में से हम हारवेस्ट कर चुके हैं और अब भी इनमे ये चोटे चोटे टिंडे आ रहे हैं और यहां तो यह इतना मोटा टिंडर लगा हुआ है ये सैदन रह गया है और दोस्तो ये है हमारे बैंगन के पौधे जिनको की हमने सीड से लगाया है और अब इनमें फूल आने शुरू हो गए हैं और यहां ये बैंगन भी छोटे-छोटे सैद बन रहे हैं और दोस्तो इस बार हमारे यहां गर्मियों में बहुत ही जादा गर्मिया पड़ी थी तो लाश्ट येर के हमारे पास जो बैंगन के पौधे लगे हुए थे सभी के सभी खराब हो गए थे और ये पौधे हमने दुवारा से सीड से ग्रो किये और फिर हमने यहां सिफ्ट कर दिये और ये हमने लगा रखी है टमाटर के सीड डाले थे तो ये टमाटर के बीज निकल आये हैं ये हमारी सेम के प्लांट है इनमें अब सेम आनी शुरू हुई है तो ये हमारी सर्दियों की सबजी होती है सर्दियों में ही सेम लगती है और बैंगन भी सर्दियों का है और ये टमाटर के जो है ये भी सर् जो हमने सीड से लगाए थे इसमें तो यह फूल आने शुरू हो गये हैं और दोस्तों यह भी सारे के सारे बैंगन के ही पौधे हैं जो की बाद में ग्रो हुए थे और सभी साथ के हैंraum ये वाले भी एक साथ लगाएते मतलब डालेते हमने और ये वाले भी मतलब ऐसा होता है कि कभी कुछ पौधे पहले ग्रो हो जाते हैं और कुछ पौधे बाद में ग्रो होते हैं तो ये वाले पौधे बाद में ग्रो हुए थे और कुछ पौधे तो ऐसे हैं कि जो छोटे छो काफी अच्छी ग्रोथ हो रही है यहां भी और यह चोटे से पॉट में ही लगे हुए हैं यह जो है सीड उड़के गिर गया वहां से इस तरह से ग्रोव हो गया और यह हमारा पॉदिना लगा हुआ है दो सैलो पॉट में और पॉदिने की खुसबू तो बहुत ही बढ़ी आत बीज लगाया था जो हमारे घर में लाल मिर्ची आती हैं उसी का हमने निकाल के बीज डाल दिया था और फिर उसके बाद यह पॉदे हमने इस तरह से रिपोर्ट कर दिये और तो यह है पालक जो की हमारा खराब हो गया है हमने बरसात के मौसम में लगाया था तो बरसात के म मेहीन में फली भी आने शुरू हो जाएंगी और यहां हमारी लग रही है यह पंपकिन की वाइन है इसमें आपको देखाएं कितने सारे फूल खिल रहे हैं मतलब यह सुबह खिले थे और अब तो शाम का टाइम है तो सभी के सभी फूल बंद हो गए हैं वरना यह वाइन है न की लगी हुई है यह वाटर टेंक का आधा हिस्टा제가 1000 लीटर की हमारी वाटर का हिस्थी जो कि टूट गई थी और उसी में हमने किचन वेस्ट डालके और उपर से थोड़ी सी सोईल डालके इसमें यह बीजद के बीच किक और लोकी की वाइन डी और यह वद को और pumpkin की wine को ना काफी space की जरूरत होती है तो इसलिए इने space अच्छा मिल गया है तो इनकी growth भी काफी बढ़िया हो रही है और यहां भी यह pumpkin के flower खिल रहे हैं और दोस्तों अब दिखाते हैं हम आपको pumpkin यह pumpkin लग रहा है लटक रहा है और यह एक यहां लग रहा है यह छोटा यह उपर की तरफ है और दोस्तों एक है न पीछे की तरफ था वो दिवार के उपर wine जा रही थी तो सैद है न वजन के कारण वो गिर गया है नीचे तो वहां थोड़ा मतलब नीचे से जाना पड़ेगा तो वो सैद नीचे गिर गया है लेकिन वो भी वहां भी अच्छे से पंपकिन लगा हुआ है यह दोस्तों हमारे किचन वेस्ट जहां हम डालते हैं इस वाले water tank में आपको दिखाएं यह कीचन वेस्ट डालते हैं हम जो भी घर में फालों के सब्जीों के छिलके निकलते हैं उसी को और यहां आपको देखाएं यह एक पंपकिन कितने बड़े स सीड भी नहीं डाला पता नहीं जैसे सबजी बनाते हैं उसमें कोई पक्का बीज निकल गया होगा तो उसी से ये वाइन ग्रो हुई है और एक pumpkin आपको दिखाएं ये रहा एक pumpkin कितने बड़े साइज का है ये सबसे बड़े साइज का pumpkin है जो की नीचे लगा हुआ है इसके नी अक्सीजन हावा नहीं मिली इसलिए खराब हो गया और ये वाला pumpkin तो बहुत ही बड़िया चल रहा है काफी बड़े साइज का है और kitchen waste में भी इसको अच्छी खासी जगह मिल रही है और दोस्तों ये लग रही है हमारी बिंस जो कि हमने कुछ दिनों पहले लगाई थी ये छोटी छोटी विंस लग रही और ये वाइन उपड़ तक जा रही है और ये भी बिंस लग रही है क्योंकि इस वाइन को हमने उपार चड़ा दिया था इसको सपोर्ट दे दिया था और ये कुछ दिनों पहले ही लगाई है इसलिए इसमें फली आनी शुरू हो गई और इसमें जो पहली फली आई थी उसी से हमने जो अभी आपके साथ प्लांट सेयर किये हैं बिंस के वो इसी की फली से हमने लगाए है तो दोस्तों आपको हमारा किचन गाडन कैसा लगा है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं तो अभी के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं नमस्ते जी धन्यवाद